ने बना के दिया, उनको भूल रहे हो, उनकी ठीका करते हो, रावुल गांदी की ठीका करते हो, प्रियांका की ठीका करते हो, आप लोकों को शर्म आना चाहिए, जिनों ने तुमको एक राज दिया, और तेलंगाना के लोकों की इच्छा जो थी, वो पूर्ती किसी ने किया, स उनको किसी न कौन धोका दिया जो लोग आज हुकमत कर रहे हैं जो पार्टी आज हुकमत कर रहे हैं यही लोगों ने सोन्या गांधी को धोका दिया उनके घर गए उनके पहर चुए उनके साथ फोटो निकाल लिये और दूसरे दिन बदल गए लेकिन आपको याद रखना कि इस राज को बनाने में कांग्रेस का बहुत बड़ा हाथ है और सोन्या जी के बगर यह नहीं हो सकता था जो काम किसी नहीं किया पहले वो सोन्या गांधी जी ने किया तो भाईयो अगर इंद्रा गांधी जी से यह इलेक्ट नहीं होते तो यहां पर तीन बड़े पड़े कारखाने नहीं होते बी एची एल, बीडी एल, और्डिनस फैक्टरी यह तीनों फैक्टरी जो पब्लिक सेक्टर के है यहां नहीं आते थे लेकिन यह देन इंद्रा गांधी जी की है और स्टेट बनाने का देना यह सोन्या गांधी जी का है तो गांधी फैमिली ने तेलंगाना को हर तरीके से मजबूत बनाया लोकों को नौकरी दी तेलंगाना अलग किया और आपको आजाद करके आज यह जो काम चुनाव हो रहे हैं अलग हो रहे हैं तो भाईयो मैं आप से एक ही निवेदन करता हूँ कॉंग्रेस पार्टी हमेशा गरीबों के बारे में सोच किये जो कॉंग्रेस पार्टी बैंक का नैशनलाजेशन किया जो पार्टी लेंड रिफॉर्म्स लाया जो पार्टी यह जो मजदूर थे उनको अलग कर दिया और ऐसे बड़े बड़े काम करके आज लोकों में जो गरीबों को मदद मिल रही है वो मदद है कॉंग्रेस पार्टी का इंद्रा कांदी जी ने मंडरे का सोनिया कांदी जी ने मंडरे का प्रोग्राम दिया मजदूरों के हाथ मजबूत किये यह किस ने किया कांग्रेस पार्टी ने किया